इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Lupiclor 6.25 Tablet एक डायूरेटिक यानी कि वाटर पिल दवा है जिसे हाइपरटेंशन यानी कि हाई ब्लड प्रेशर का इलाज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह दवा शरीर में अतिरिक्त फ्लूइड लेवल को कम करती है और हृदय, लिवर, किडनी या फेफड़ों की बीमारी से संबंधित एडिमा यानी कि फ्लूइड ओवरलोड का इलाज करती है। Lupiclor 6.25 Tablet की मदद से आप अतिरिक्त पानी मूत्र के माध्यम से निकाल देते हैं। इसका इस्तेमाल अकेले या अन्य दवाओं के साथ मिलाकर किया जा सकता है। रात में बार बार पेशाब जाने से बचने के लिए इस दवा को केवल दिन के समय लिया जाना चाहिए। आपको खुराक और अवधि के लिए डॉक्टर की सलाह माननी चाहिए और डॉक्टर से परामर्श किए बिना कभी इसे लेना बंद नहीं करना चाहिए। हाई ब्लड प्रेशर वाले अधिकांश मरीज अपने आप को बीमार महसूस नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप दवा का सेवन करना बंद कर देते हैं तो लक्षण और बिगड़ सकते हैं। इससे आपका ब्लड प्रेशर फिर से बढ़ सकता है और हृदय रोग और स्ट्रोक का खतरा बढ़ सकता है। अपने ब्लड प्रेशर की नियमित जांच करवाना आवश्यक है। यह दवा इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान समाप्ति, शराब के सेवन को नियंत्रित करना और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। यह दवा लेते समय आप सामान्य तरीके से खाना खा सकते हैं, लेकिन नमक का सेवन कम करें। इस दवा के सामान्य साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द, मिचली आना और चक्कर आना शामिल हैं। अगर ये साइड इफ़ेक्ट आपको परेशान करते हैं तो डॉक्टर से परामर्श करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है तो अपने डॉक्टर को बताना बेहतर होता है। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको इस दवा के अलावा अन्य उन सभी दवाओं के बारे में डॉक्टर को सूचित करना चाहिए जो आप ले रहे हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।